Hi guys welcome back to my channel and this is Antima. और आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ फ्रेंच फ्राई की Recipe कि कैसे हमें फ्रेंच फ्राई बनानी है, कौन सा आलू चाहिए और हम उसे कैसे छः से सात महीने के लिए प्रिजर्व कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं कि उसके लिए हमें क्या क्या चाहिए होता है। तो हमें उसके लिए चाहिए आलू। ये बड़े आलू लीजिए एक तो आप साइज़ में, ताकि क्या होता है कि फ्रेंच फ्राई काफ़ी अच्छी बनती है पर और टेस्टी भी बनती है, क्योंकि इक्वल साइज़ होती है तो थोड़ा दिखने में भी अच्छी होनी चाहिए। ऑयल लेना है हमें थोड़ा सा दो चम्मच और सॉल्ट लेना है, वाइट सॉल्ट नॉर्मल जो हम घर में यूज़ करते हैं। सबसे पहले हम इसे छील लेंगे आलू को और अच्छे से वॉश कर लेंगे। तो चलिए, तो ये मैंने सब अच्छे से छील के वॉश कर लिया है आलू को और अब हम इनसे फ्रेंच फ्राई बनाएँगे। इसके दो तरीके हैं, एक तो आप नॉर्मली नाइफ़ से काट के बना सकते हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ, जिसके लिए हमें इस तरीके से इन्हें कट करना है और फिर आप ऐसे कट करके ऐसे भी कट कर सकते हैं, जितनी साइज़ आपको चाहिए, पर पतली ही होनी चाहिए, बहुत मोटी नहीं होनी चाहिए। तो आप ऐसे कट कर लीजिए। दूसरा होता है कि इसका एक कटर आता है, फ्रेंच फ्राई कटर, आप इसमें कीजिए। मैं इसमें रिकमेंड करती हूँ वैसे आपको, क्योंकि इसमें परफेक्ट साइज बनता है और सब इक्वल साइज बनता है, तो थोड़ा देखने में भी और फटाफट बन जाता है। पर अगर आपके पास नहीं है तो आप तो आप इसमें बना सकते हैं, अदरवाइज़ आप नाइफ से बना सकते हैं। सॉरी, मैं इसमें बना रही हूँ, बाकी आपको बता दिया आप वैसा बना सकते हैं। तो इनको हम करके फिर हम मैं इसे नॉर्मल वाटर और उसके बाद हमें एक, जब तक हम फ्रेंच फ्राई कट करते हैं, हमें एक बड़े पैन में पानी गर्म रख देना है। इसमें मैंने सॉल्ट ऐड कर दिया है, सॉल्ट अभी हमें ऐड करना है। अब मैंने सॉल्ट ऐड कर दिया और इसे बॉईल होने के लिए छोड़ देंगे और जब तक फ्रेंच फ्राई कट करते हैं हम। फ्रेंच फ्राई को आप जैसे ही कट करते हैं वैसे ही पानी में डाल दीजिए ताकि एक ब्लैक ना पड़े, आलू काला पड़ जाता है, आप अच्छे से जानते हैं, इसलिए तुरंत कट करते इसे मैं नॉर्मल वाटर में डाल रही हूँ इसे। तो ऐसे ही करके हम सारी अपनी फ्रेंच फ्राई को कट कर लेंगे और इस पानी में संग संग डालते जाएंगे। ये देखिए कितना इजीली कट पा रहे हैं और एकदम मार्केट जैसी पतली french fries से बन गई है। अब हमारी फ्रेंच फ्राई कट गई हैं, देखिए सब ये ब्लैक भी नहीं पड़ी हैं, तो ऐसे पानी में ज़रूर डालिएगा। अब हमारा पानी बॉईल हो गया जो हमने पैन में रखा था। अब हम इसमें अपनी सारी की सारी फ्रेंच फ्राई डालेंगे और सिर्फ डेढ़ से दो मिनट के लिए इसे हमें इसमें रखना है और फिर हम तुरंत इसमें से निकाल देंगे। दो मिनट से ज़्यादा बिल्कुल भी आपको इसमें नहीं रखना है, वरना ये ओवर कुक हो जाएंगी और टूट जाएंगी और ये फ्रेंच फ्राई बनेंगी ही नहीं एक्चुअली। सो ये देखिए दो मिनट हो गई है और अब मैं इसकी फ्लेम को ऑफ कर दूंगी।
बस हमें इतना ही कुक करना है इसे। इसमें सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट ये कुक हो जाती हैं। और इसे स्ट्रेन कर लीजिए और तुरंत मैंने ठंडा पानी लिया है, इस ठंडे पानी में डाल दूँगी। आप आइस वाटर ले सकते हैं, मैंने चिल्ड वाटर ही लिया है। आप आइस भी ऐड कर सकते हैं और इसे, ताकि इसका कुकिंग प्रोसेस रुक जाएगा और 20 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 20 मिनट बाद इसे 20 मिनट हो गए हैं। अब 20 मिनट बाद हम एक अच्छा सा किचन टॉवल लेंगे, जो भी कॉटन का अच्छा, और इस पर हम अच्छे से स्प्रेड कर देंगे इसे। 20 मिनट ठंडा होने के बाद आप इसे स्प्रेड कर दीजिए अच्छे से, ताकि इसका मॉइस्चर जो है वो सारा निकल जाएगा। और आप दूसरे एक और साफ़ और एकदम सूखे किचन टॉवल की हेल्प से इसे अच्छे से पोंछ लीजिए, तो मॉइस्चर जल्दी से निकल जाएगा। ऐसे करके आप अच्छे से इसे पोंछ लीजिए, बिल्कुल मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए। देखिए अब और मुझे लग रहा है तो मैं थोड़ा और इसे पोंछ लूँगी। और अब हम जब ये एकदम ड्राई हो जाएंगी उसके बाद आप दो प्लेट ले लीजिए या एक जो भी ट्रे ले सकते हैं आप, उसमें एल्यूमिनियम फॉइल लगा सकते हैं। मैं इसमें थोड़ा सा ऑयल लगा रही हूँ। एक बड़ी प्लेट फ्रिज में आएगी नहीं, इसलिए आप दो लीजिए और ऐसे सब फ्रेंच फ्राई को फैला दीजिए। और इसके ऊपर थोड़ा सा हम ऑयल करेंगे ताकि ये स्टिकी ना हो, चिपके ना, और ऐसे टॉस कर लीजिए। आप हाथ की सहायता से भी ऑयल इसमें लगा सकते हैं। अब ऑयल हमने लगा दिया, इसे सात से आठ घंटे ओवरनाइट फ्रीजर में हम छोड़ेंगे, not fridge, freezer में हम इन्हें छोड़ देंगे सात से आठ घंटे कम से कम, वरना ओवरनाइट आप छोड़ दीजिए। अब देखिए मैंने इन्हें ओवरनाइट छोड़ दिया था, ये एकदम से अच्छी फ्रोजन हो गई। आप देखिए बिल्कुल सॉलिड हो गई है, जैसे मकिन्स में हम देखते हैं कि मकिन्स की आती हैं, बिल्कुल सॉलिड, देखिए बिल्कुल टूट नहीं रही है। तो बस इसको हम अब जिपलॉक में, ऐसे जिपलॉक में पैक कर देंगे ताकि ये बिल्कुल मॉइस्चर भी नहीं रहेंगी और छः से सात महीने बिल्कुल सेफ रहेंगी। जब भी आपको फ्रेंच फ्राई बनानी है थोड़ी सी निकालिए और एकदम गर्म तेल में आप इसे फ्राई कर लीजिए। कुछ चीज़ें मैं बता देती हूँ, अब इसको बहुत से डाउट होते हैं, इसको ना कॉर्नफ्लोर लगाना है आपको, ना थोड़ी देर बाहर रखना है, पहले कुछ भी नहीं करना, डायरेक्ट फ्रीजर से निकालना है और कढ़ाई में एकदम गर्म तेल में इसे फ्राई करना है। तो गाइज़ ये रेडी हो गई हैं, देखिए एकदम फटाफट, और मार्केट में इतनी महंगी पड़ती हैं, घर में विदाउट प्रिजर्वेटिव एकदम अच्छे से रेडी हो गई है फ्रेंच फ्राई। आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक और शेयर कीजिएगा अगर आपको अच्छा लगता है तो। और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और ये आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, एकदम मक्केन से भी अच्छी फ्रेंच फ्राई आप घर में बना सकते हैं जो सबको पसंद आती है और स्पेशली बच्चों को। सो थोड़े से बजट में और काफ़ी अच्छे से घर पे ईज़िली बन जाती है। सो ये वीडियो आप ज़रूर देख के ट्राई करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और जल्दी एक न्यू वीडियो के साथ मिलते हैं। आप इसे easily six to seven month store कर सकते हैं। तो जब तक enjoy and take care, bye.